सब इको नमस्कार जैसा कि आप सब लोग जानते हैं कि हम पिछले कई महीनों से संगर्स कर रहे हैं Wrestling Federation of India के प्रेजडेंट ब्रेजबूशन सिंग के खिलाफ क्योंकि उसने बारतिय महीला पहलवानों का योन सोशन किया है और भी काफी सारे जो गोटाले Federation के माद्यम से उसने किये हैं पिछले कई दिनों से हम देख रहे हैं कि समाज में हमारे खिलाफ एक अलग से narrative बना जा रहा है कुछ अफवाई फैलाई जा रही हैं और साथ में मीडिया भी कई तरह की खबरे जो है दिका रहा है तो हमारा आज ये वीडियो बनाने का एकी परपस है कि हम जो अपनी सच्चाई जो असली सच्चाई है वो आप लोगों तक पहुचा सके आज हम इस अंदोलन की शुरुवाद से लेकर अभी तक पूरी की पूरी सच्चाई आपके सामने डिटेल के साथ रखेंगे आज जो हमारे उपर कई तरह जो आरोप भी लगे हैं आज हम उनका भी जवाब प्रूफ के साथ देंगे सबसे पहला जो आरोप हमारे उपर लगा था वो लगा था कि हमारा ये जो आंदोलन है वो राजनीती से प्रेरित है कॉंग्रेस लेडर दिपेंदर हुडडा ने हमारे कोई सांदोलन के लिए उकसाया है आप सब को पता है कि सबसे पहले जो हम प्रोटेस्ट पे आये थे जंतर मंतर पे वो जनवरी में आये थे और उस प्रोटेस्ट की जो परमीशन है वो बीजेपी के ही दो लीडर्स ने ल जनतर मंतर थाने से ली गई थी वो बीजेपी लीडर तीर थराणा और बीजेपी लीडर बवीता फोगाट ने जो प्रमीशन ली थी जिसका प्रूव भी अभी हमने आपको दिखाया तो यह कैसे हो सकता है कि यह आंदोलन जो है वो कांग्रेस ने करवाया गारेंटी के से जो इस तरह की छेड़ चाड़ जो मैलाओं के साथ जो हो रही है या किसी और कुछ लोगों ने देखा भी था जिसका प्रूफ मीडिया में कुछ कोचिज ने दिया है कई लोग जो है इसके खिलाफ आवाज उठाना भी चाते थे लेकिन हमारी जो रेसलिंग कॉमुनेट उसमें दिक्कत आना स्टार्ट हो जाती थे लगातार और बार बार हमने सभी को बताया है कि जो हमारी लडाई वो सरकार के खिलाफ नहीं है हमारी लडाई जो है रेसलिंग फेडरेशन के प्रेजिडेंट के खिलाफ है क्योंकि जो भी सोशन उसने किया है जो भी रेसलिंग पार्टीक से ही सांसद है और जो जिनोंने प्रोटेस्ट की परमिशन ली वो भी जो है बीजेपी के ये लीडर है तो इससे तो ये साफ होता है कि वही हमारी लडाई सरकार के साथ नहीं थी और हमारे उपर दूसरा आरोप ये भी था कि हम इतने टाइम तब चुप क्यूं थे तो इसके कई कारण है सबसे पहले तो एकता की बहुत कमी थी एक साथ कभी हम होई नहीं पाए और इसका दूसरा कारण तो आप समझी सकते है कि माइनर जो लड़की जिसने 161 के बयान दिये फिर 164 के उसके कई दिन बाद जो है उसके अपने बयान बदले क्यूंकि उसके प बड़ी ववस्ता और इतने पावर्फुल आदमी के खिलाफ आवाज उठा सके और वो सब आप लोगों ने महसूस भी कर लिया होगा कि इंडिया के टॉप प्रेसलर्स ने मिल कर आवाज उठाई और उसके बावजूद भी उन्हें किन-किन हालातों से गुजरना पड़ा उपर जो इतना जोर जबर जस्ती का और इतना बर बर वहवार जो है किया गया पुलिस परसास नमस्कार मैं हूं मानक गुपता अगर आपको हमारा ये वीडियो पसंद आया हो तो इसे लाइक और शेयर जरूर करें और हाँ हमें सब्सक्राइब और फॉलो करना न भूलें ताकि आप देश और दुनिया की कोई खबर मिस न करें तो जुड़े रहिए हमारे साथ और देखते रहिए योस 24